सो लास्ट लेक्चर में हमने कंप्लीट कर लिया था example थर्टीन तक। अब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले example फोर्टीन से। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं कि example फोर्टीन देख लेते हैं कि इसमें दिया क्या गया है। इसमें कहा गया solve for x and y, और यहाँ पर हमारे पास इक्वेशन दे दी गई है। तो सबसे पहले इक्वेशन को लिख लेते हैं हम। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये इक्वेशन क्या है, ये हो गया one by two into two x plus three y, ये हो गया, ठीक है। और साथ में ये वाली इक्वेशन है हमारे पास twelve by seven into three x minus two y, ठीक है, is equal to one by two. First equation ये है। इसके साथ साथ जो दूसरी इक्वेशन है वो कितनी है, वो है seven by two x plus three y and then plus four by three x minus two y is equal to two, ठीक है। अब आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। आप एक चीज़ नोटिस करिए, मैंने लास्ट लेक्चर लास्ट वाले इक्वेशन में भी बताया था आपको कि जब भी आपके पास इस तरीके से इक्वेशन आए तो सबसे पहले आप ये देखिए कि कौन कौन सी चीज़ें कॉमन हैं, उनको एक अलग वेरिएबल के फॉर्म में रिप्लेस करिए। जैसे इस केस में अगर आप देखेंगे तो आप इस इक्वेशन को कैसे लिख सकते हैं, आप ऐसा लिख सकते हैं ना कि यहाँ पर हमारे पास जो इक्वेशन है उसको हम कुछ इस फॉर्म में लिख सकते हैं, one by two into one by two x plus three y, ठीक है। इसको देखिए, इस इक्वेशन को आप लिख सकते हैं ना ट्वेल्व बाई सेवन इंटू कितना, one by three x minus two y is equal to one by two. इतना क्लियर है। तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर, और इस इक्वेशन को भी देखिए कि आप कैसे लिखेंगे। तो ये सेकंड वाले इक्वेशन को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, seven by seven by two नहीं, seven into one by two x plus three y, और साथ में ये हो जाएगा four into one by three x minus two y is equal to two. अब आप देखेंगे कि ये पार्ट दोनों इक्वेशन में कॉमन है, साथ में ये वाला पार्ट भी दोनों इक्वेशन में कॉमन है। तो इसका मतलब ये है कि आपको सिंपली करना क्या होगा कि बस यहाँ पर आप one by two x plus three y की वैल्यू की जगह पी से रिप्लेस कर दीजिए, और साथ में आप इसको भी रिप्लेस कर दीजिए one by three x minus two y को किससे, क्यू से, ठीक है। फिर उसके बाद आप सॉल्व करके देखिए, अगर आप इसको रिप्लेस करेंगे पी से और साथ में इसको रिप्लेस करेंगे क्यू से, तो आपके पास इक्वेशन क्या बनकर आएगी। इस इक्वेशन को अगर आप देखेंगे तो ये हो जाएगा one by two into p plus twelve by seven into q is equal to one by two. अच्छा, मैं आपको यहाँ लिख के दिखा देता हूँ क्योंकि वहाँ पर वो कंजस्टेड हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये वाली इक्वेशन क्या बनकर आएगी, one by two into p plus twelve q by seven is equal to one by two. और ये वाली इक्वेशन क्या बनकर आएगी, ये इक्वेशन कुछ इस तरीके से आ जाएगी, यहाँ पर seven into p plus four into q is equal to two, ठीक है। इसको आप लिख देते हैं इक्वेशन वन। इसको हम क्या करते हैं, फर्दर सॉल्व करके देख लेते हैं। हम क्या करते हैं, इसका एलसीएम ले लेते हैं। अगर आप एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, फोर्टीन, और ये हो जाएगा सेवन पी, और ये हो जाएगा twenty four q, twenty four q, और ये कितना हो गया वन बाय टू। ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर सेवन आता है, सेवन इससे क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो यहाँ पर ये आ जाएगा seven P P plus twenty four q is equal to seven.
इस इक्वेशन को हम बोल देते हैं इक्वेशन टू। अब आप देखेंगे कि आपके पास दो सेपरेट इक्वेशन बनकर आ चुकी हैं, बस इन्हीं को आपको सॉल्व करना है। जैसे आप इनको सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ देखिए, यहाँ पर आपके पास फर्स्ट इक्वेशन में और सेकंड इक्वेशन में ये p जो वेरिएबल है इसके कोफिशिएंट सेम है। तो सीधा आपको करना क्या है कि यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड अप्लाई कर लीजिए। आप सीधा बोलिए कि भाई यहाँ पर सेकंड में से अगर हम फर्स्ट इक्वेशन को माइनस करते हैं तो क्या आता है। आप देखेंगे कि जैसे ही आप सेकंड में से फर्स्ट इक्वेशन को माइनस करेंगे तो पहले हम सेकंड को लिख देते हैं seven P plus twenty four Q is equal to seven, और यहाँ पर first equation seven P plus four Q is equal to two. जैसे ही आप माइनस करेंगे तो ये प्लस का साइन था तो ये माइनस हो जाएगा, इधर प्लस का था तो ये माइनस, इधर प्लस का तो ये माइनस। इतना क्लियर है। इसको आप कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पर कितना हो जाएगा, twenty four Q minus four Q which is twenty four, twenty Q, ठीक है। ट्वेंटी फोर में से अगर फोर माइनस हो गया तो ट्वेंटी बचा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, सेवन माइनस टू कितना हो गया, फाइव। तो यहाँ पर आपके पास इसको कैंसिल आउट कर दीजिए, ये फाइव वन और ये फाइव फोर, तो इसका मतलब ये हो गया कि Q is equal to four इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा वन बाय फोर। इतना क्लियर है। अब आपके पास जब Q की वैल्यू आ चुकी है तो आप किसी भी इक्वेशन में रिप्लेस कर दीजिए Q की वैल्यू, अपने आप ही आपके पास P की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो एक काम करिए, देखिए यहाँ पर रिप्लेस करेंगे तो ये ट्वेंटी फोर इंटू फोर, ये मतलब ट्वेंटी फोर इंटू फोर नहीं वन बाय फोर है ना, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए seven P plus twenty four into, मुझे लगा फोर है तो ये थोड़ा सा बड़ा जाएगा तो इसलिए मैं इस इक्वेशन में करने वाला था, बट ठीक है इतनी बड़ी वैल्यू होगी नहीं, यहाँ पर वन बाय फोर लिखेंगे तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर ये हो जाएगा सिक्स, तो seven P plus six is equal to हो जाएगा सेवन। तो यहाँ से इक्वेशन कितनी आती है, seven P is equal to कितना हो गया, seven minus six that is one. तो यहाँ पर ये seven P is equal to one. अब आप देखिए इसको आप लिख सकते हैं इस तरीके से P is equal to one by seven, ये हो गया P is equal to one by seven और साथ में Q is equal to one by four. अब आपको करना क्या है कि आपने सबसे पहले क्या देखा था, P की वैल्यू क्या थी ये, तो आपको P और Q को रिप्लेस करके देखना है। तो हम नेक्स्ट वाले पेज पे करके देख लेते हैं इसको। P की वैल्यू कितनी थी, यहाँ पर P की वैल्यू थी one by seven and then यहाँ पर Q की वैल्यू थी वन बाय फोर, ठीक है। उसके साथ साथ आपने P क्या लिया था, one by two X plus three Y, तो P जो हमने लिया था वो था one by two X plus three Y, two X plus three Y and then Q क्या लिया था हमने, Q लिया था one by three X minus two Y, तो one by three X minus two Y. इतना क्लियर हो गया। अब आप देखिए यहाँ पर आप इन दोनों को अगर कंपेयर करके देखेंगे, ये P है वन बाय सेवन और ये P, P की वैल्यू ये है, तो इसका मतलब ये कि इन दोनों को आप कंपेयर करके देखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, one by two X plus three Y is equal to one by seven, ठीक है। फिर यहाँ से आ जाएगा seven is equal to two X plus three Y, और साथ में यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये one by four is equal to one by three X minus two Y, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि three X minus two Y is equal to कितना हो गया, फोर। इतना क्लियर हो गया। अब आप देखिए कि यहाँ पर two X plus three Y is equal to seven है और इसकी वजह से हमारे पास जो इक्वेशन आई है वो है three X minus two y is equal to four, ठीक है। इसमें भी हम क्या कर सकते हैं, अभी हमारी पहली इक्वेशन थी उसको सॉल्व किया, उसके बाद उसके अंदर जो एक और इक्वेशन बनकर आई है इसको हमें सॉल्व करना है। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ एलिमिनेशन मेथड की हेल्प से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। करना क्या होगा आपको, सिर्फ और सिर्फ एक काम करना होगा कि इसके कोफिशिएंट को सेम कर दीजिए, क्योंकि इनमें प्लस और माइनस का साइन है, अपोजिट साइन है। तो जैसे ही कोफिशिएंट सेम करेंगे इक्वेशन ऐड करके काम हो जाएगा हमारा, मतलब हम इसको ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दीजिए टू से, और इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, थ्री से, और फिर दोनों को ऐड करके देखिए। तो ये कितना हो जाएगा, पहले टू से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस ये कितना हो गया, ये हो गया six y is equal to fourteen, और ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर ये है three into three that is nine x and then three into two, तो ये हो गया माइनस का six y is equal to कितना हो गया थ्री फोर ट्वेल्व, ये हो गया। इन दोनों का आप ऐड करके देख लीजिए, जैसे ही आप ऐड करेंगे तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचेगा क्या फोर एक्स और नाइन एक्स, तो ये four x plus nine x कितना हो जाएगा थर्टीन एक्स, और ये दोनों ऐड करेंगे तो ये कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ से थर्टीन इससे कैंसिल आउट होगा तो बचेगा टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू, ये आंसर है। इतना क्लियर हो गया। अब x की वैल्यू अगर आ चुकी है तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ x की वैल्यू को रिप्लेस करना है। जैसे ही आप x की वैल्यू रिप्लेस करेंगे इस इक्वेशन में तो अपने आप ही आपके पास y की वैल्यू आना शुरू हो जाएगी। तो x की वैल्यू रिप्लेस करके देखते हैं तो three into two minus two into y is equal to four, तो यहाँ पर ही हो जाएगा six minus two y is equal to four. तो फोर को इधर हम रिप्लेस कर सकते हैं और टू वाई को हम राइट साइड पर रिप्लेस कर सकते हैं। तो जैसे आप इसको रिप्लेस करेंगे तो फोर ये हो जाएगा माइनस का फोर, माइनस टू वाई इधर जाके हो जाएगा प्लस का टू वाई, ठीक है। और ये कितना हो गया two is equal to two y, two से टू कैंसिल आउट हो गया और बचेगा वन, तो यहाँ पर वाई की वैल्यू कितनी आ गई वन। इतना क्लियर है। तो इसका मतलब ये है कि एक्स की वैल्यू टू है और साथ में वाई की वैल्यू वन आ गई। तो ये हमारा इसका आंसर है। तो अब आप देखेंगे कि ऐसे क्वेश्चंस में आपके पास कैसा भी टाइप का क्वेश्चन हो, बस आपको ये देखना है कि इनके अंदर कोई चीज़ कॉमन बनकर आ रही है कि नहीं आ रही है। उसके बेसिस पे आपको रिप्लेस करके फिर उस इक्वेशन को सॉल्व करना है जो भी आपके पास नई इक्वेशन बनेगी। उस नई इक्वेशन के बाद आपके पास जो ओरिजिनल वैल्यूज़ हैं उनको कंपेयर करके जब आप देखेंगे तो आपके पास जो पुरानी इक्वेशंस हैं वो बनकर आएंगी, जिनके बेसिस पे मतलब पुरानी इक्वेशन से जो आउटकम निकलेगा आपके पास, इन इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद आपके पास आंसर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या होती है कि यहाँ पर क्या होता है, आपको दो बार सॉल्व करना पड़ता है, एक बार नहीं दो बार सॉल्व करना पड़ जाता है, इसलिए काफ़ी लेंदी हो जाता है ये। अदरवाइज प्रोसेस तो वही है, सारी चीज़ें सेम है, एलिमिनेशन मेथड और substitution method के एग्जाम्पल्स हैं ये, और कुछ नहीं है। इतना क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन पर।
तो यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है और इसके हम क्वेश्चन ले लेते हैं पहले। एग्जाम्पल फिफ्टीन में दिया क्या गया है, solve for x and y. Again इसमें यही चीज़ है, सेम चीज़ कि हमें एक्स और वाई के बेसिस पे सॉल्व करना है। इक्वेशन क्या दी गई है, इक्वेशन कुछ इस तरीके से है। एक इक्वेशन है two by root x plus three by root y is equal to two, और साथ में दूसरी इक्वेशन है four by root x minus nine by root y is equal to minus का वन। ठीक है, अब आप देखिए अगर आपके पास इस इक्वेशन को आप नोटिस करेंगे तो आप इसको इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं two into one by root x, इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं three into one by root y is equal to two. इस इक्वेशन को आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं four into one by root x, और ये कितना हो गया माइनस का nine into one by root y is equal to minus का वन। ठीक है, अब देखिए कि यहाँ पर आपको करना क्या है, सिर्फ वन बाई एक्स दोनों में कॉमन आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वन, हम वन बाई रूट एक्स को पी से रिप्लेस कर देते हैं। ठीक है, फिर वन बाई रूट वाई भी कॉमन आ रहा है, तो इसको हम क्या करते हैं वन बाई रूट वाई को क्यू से रिप्लेस कर देते हैं। तो जैसे आप इन दोनों को क्यू पी और क्यू से रिप्लेस करेंगे तो ये हो जाएगा two p plus three q is equal to two, ये इक्वेशन। ठीक है, और ये वाली इक्वेशन क्या बनकर आएगी, ये हो जाएगा फोर पी माइनस का कितना हो गया माइनस का nine q is equal to minus one. ठीक है, आपको करना क्या है कि अगर आपको यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड अप्लाई करना है, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि अगर आपके पास कोई भी एक वेरिएबल है जिसके अपोजिट साइंस हैं, ठीक है, यहाँ पर जैसे प्लस साइन है, यहाँ पर माइनस है, तो आप तो एक काम करिए इनके सिर्फ वेरिएबल के कोफिशिएंट को सेम कर दीजिए और एलिमिनेशन मेथड अप्लाई कर लीजिए। तब आप देखिए इस इक्वेशन को हम लिख देते हैं इक्वेशन वन, और इसको हम क्या करते हैं, इसको हम लिख देते हैं इक्वेशन टू, और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, थ्री से। जैसे ही आप थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन टू को तो यहाँ पर क्या आएगा, ये हो जाएगा six p, three into two कितना हो गया six p, plus three into three कितना हो गया नाइन क्यू, और ये थ्री इंटू टू सिक्स। ठीक है, और ये वाली इक्वेशन को हम लिख देते हैं थ्री थर्ड इक्वेशन, तो ये वाली इक्वेशन थर्ड और इक्वेशन वन, इन दोनों को अगर आप देखेंगे तो इन दोनों इक्वेशन को अगर आप ऐड करते हैं equation one plus equation three, तो यहाँ पर आपके पास क्या आएगा four p minus nine q is equal to minus का वन, और साथ में ये six p plus nine q is equal to six. इन दोनों को ऐड करते वक्त आप नोटिस करेंगे कि ये दोनों तो कैंसिल आउट हो जाएंगे क्योंकि इनका साइन अपोजिट है। बचेगा क्या, फोर पी और six p, that is ten p. इसका एडिशन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा minus one plus six, that is plus five. ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं, ये फाइव इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि ये टू आ जाएगा, तो two p is equal to one, so this implies p is equal to one by two.
ये आंसर आ गया। पी वन बाई टू आ गया। किसी भी इक्वेशन में रिप्लेस करके देखिए, अपने आप ही आपके पास क्यू की वैल्यू आ जाएगी। तो आप एक काम करिए, इस इक्वेशन में रिप्लेस करके देख लीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा, पी की वैल्यू जैसे आप वन बाई टू रिप्लेस करेंगे तो ये हो जाएगा two into one by two plus three into Q is equal to two. तो ये टू इससे कैंसिल आउट हो गया, बचा ये one plus three Q is equal to two. ये वन इधर शिफ्ट हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा three Q is equal to two minus one that is equal to one. तो यहाँ पर three Q is equal to one हो गया, तो ये क्यू इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन बाई थ्री। इतना क्लियर है? तो यहाँ पर हमारे पास P is equal to one by two हो गया और साथ में Q is equal to one by three हो गया। अब हमें करना क्या है कि यहाँ पर x और y निकालना था, p और q की वैल्यू तो नहीं निकालनी है, तो फाइनल आंसर तो ये नहीं है। अब आपको करना ये है कि यहाँ पर आपने जो वैल्यूज़ ली थी, p की वैल्यू आपने अभी one by one by two निकाली थी और साथ में p आपने क्या लिया था, p हमने लिया था वन बाई रूट एक्स, ठीक है, और साथ में q की वैल्यू कितनी है, one by three, q is one by three, and then यहाँ पर क्या था, यहाँ पर ये था कि q की वैल्यू हमने वन बाई रूट वाई ली थी, q is equal to one by root y. दोनों को कंपेयर करके देखिए, दोनों ही अगर अगर आप कंपेयर करके देखें, क्योंकि ये वैल्यू और ये वैल्यू दोनों ही p के इक्वल हैं, तो इसका मतलब ये है कि one by two is equal to one by root x, ठीक है, और साथ में इसी तरीके से यहाँ पर भी ये दोनों इक्वल होंगे, तो ये one by three is equal to कितना हो गया, one by root y. Cross multiply हो जाएगा तो ये हो जाएगा root x is equal to two and then root y is equal to three. दोनों तरफ अगर आप स्क्वायर करके देखेंगे और इधर भी अगर आप स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, x is equal to four और साथ में y is equal to six, six नहीं नाइन, ठीक है, तो यहाँ पर x फोर आ गया और y कितना आ गया, नाइन। ये आंसर है। इतना क्लियर हो गया किस तरीके से हमें सॉल्व करना था। तो ये तो बिल्कुल बेसिक था, मतलब अगर इससे रिलेट इससे पहले अगर आपने एग्जांपल्स किए होंगे, एग्जांपल नंबर थर्टीन या ट्वेल्व ट्वेल्व से पहले वाले जो एग्जांपल्स है तो उसमें आपको आइडिया लग गया होगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। इसमें ज़्यादा कुछ खास था नहीं। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एग्जाम्पल फिफ्टीन हो चुका है। अब हमें क्या करना है, एग्जाम्पल सिक्सटीन देख लेते हैं। एग्जाम्पल सिक्सटीन में क्या दिया गया है, सबसे पहले एग्जाम्पल सिक्सटीन लिख लेते हैं एक बार। एग्जाम्पल सिक्सटीन दिया गया है, इसमें a minus b x plus a plus b y is equal to कितना है, अच्छा ये a minus b x plus a plus b y is equal to यहाँ पर ये हो गया a square minus two a b minus b square, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर दूसरी इक्वेशन है a plus b into x plus y Is equal to A square plus B square. सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ इसके अंदर। मैंने कई बार देखा है कि जब लोग एग्जाम्पल्स को प्रैक्टिस करते हैं तो इसमें मिस्टेक सबसे ज़्यादा कर देते हैं। कई बार ऐसा लोग कर देते हैं कि A square minus two A B plus minus B square अगर लिखा हुआ है, प्लस बी स्क्वायर नहीं लिखा है यहाँ पर, माइनस बी स्क्वायर है, स्टिल वो इसको इस तरीके से लिख देते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जो कि गलत है, क्योंकि यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर के लिए आपके पास ये प्लस होना चाहिए था, माइनस नहीं होना चाहिए था। ये किसी का फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना। तो ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम इसी इक्वेशन को देखिए, इस इक्वेशन में तो ज़्यादा कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको इक्वेशन को आप वन ले लीजिए। इस इक्वेशन को क्या करिए, थोड़ा सा सॉल्व करके देखिए। तो a plus B अगर आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, a plus B into x, साथ में a plus B into y, ये हो गया, और ये रह जाएगा a square plus B square. अब आप देखिए आपको करना क्या है, किसी भी दो इक्वेशन में से, इसमें आप देखिए y का जो कोफिशिएंट है वो दोनों सेम है, तो हमें करना ये है कि दोनों इक्वेशन में, मतलब सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को माइनस कर दीजिए या फर्स्ट में से सेकंड को, दोनों इक्वेशन में सिर्फ और सिर्फ आपको एलिमिनेशन मेथड अप्लाई करना है। तो जैसे ही आप एलिमिनेशन मेथड अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर जब आप माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, a plus B into x plus a plus B into y is equal to A square plus B square. और ये इक्वेशन थी a minus B into x plus a plus B into y is equal to A square minus two A B minus का बी स्क्वायर। अब आप ध्यान रखना, जब हम इसको माइनस कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर किसका साइन प्लस होगा किसका साइन माइनस होगा, ये बहुत ध्यान रखना है। ये साइन माइनस होगा क्योंकि इसके आगे प्लस था, क्योंकि कुछ नहीं होगा तो इसका मतलब प्लस था। इधर साइन माइनस होगा, इधर देखिए यहाँ माइनस होगा, ठीक है, यहाँ प्लस था तो ये, सॉरी ये माइनस था तो ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस था तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, और ये बी स्क्वायर था। इतना क्लियर है। अब आप देखिए जब इसको आप लिखेंगे तो ये हो गया a plus B x minus a minus B x, ठीक है, साथ में ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए और बचेगा ये ए स्क्वायर और माइनस का ए स्क्वायर, ये दोनों भी कैंसिल आउट हो जाएंगे क्योंकि ये प्लस का था ये माइनस का हो गया, ठीक है। ये बी स्क्वायर है ये बी स्क्वायर है, दोनों ऐड हो जाएंगे क्योंकि दोनों क्या है पॉजिटिव, तो ये प्लस का टू बी स्क्वायर हो गया और साथ में ये भी पॉजिटिव है तो ये हो जाएगा टू ए बी, वो भी पॉजिटिव। इतना क्लियर हो गया। अब आप देखिए इसके अंदर आप x कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर ये आ जाएगा x और ये हो गया a plus B. यहाँ देखिए आप इसमें यहाँ पर माइनस था तो यहाँ पर ये होगा माइनस का a, माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस का b, ठीक है, और ये कितना हो गया टू, इसके अंदर आप देखिए टू कॉमन ले सकते थे आप, साथ में अगर आप b भी कॉमन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर भी b आ रहा है और इधर भी b है, तो इसका मतलब ये कि b भी आप कॉमन ले सकते हैं, तो इसका मतलब ये हो गया a and then this one is b। इतना क्लियर हो गया। इसमें आप देखिए आपने टू बी कॉमन ले लिया, इधर से टू कॉमन ले लिया, इधर से बी, इधर से टू कॉमन ले लिया और एक बी यहाँ से चला गया, तो बचेगा इस तरफ यहाँ पर एक बी बचा और यहाँ पर एक ए बचा। इसको हम कैंसिल आउट कर सकते हैं ए से, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा x into B plus B कितना हो गया two B is equal to two B into A plus B.
अब ये टू बी इससे कैंसिल आउट हो जाएगा तो बचेगा कितना, x is equal to a plus b, ये आंसर है। ठीक है, x की वैल्यू आ गई। आपको किसी भी इक्वेशन में रिप्लेस करके देख लीजिए, ऑटोमेटिकली आपके पास y की वैल्यू भी आ जाएगी। ठीक, तो हम एक काम करते हैं, किसी भी इक्वेशन में रिप्लेस करके देख लेते हैं कि x की वैल्यू से y की वैल्यू कितनी आएगी। अब आप एक काम करिए, इसमें रिप्लेस कर लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही हम रिप्लेस करेंगे, इस फर्स्ट इक्वेशन में रिप्लेस करके देखते हैं, अगर x की वैल्यू a प्लस बी होगा तो कितना आएगा। तो मैं आपको इधर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर x की वैल्यू a प्लस बी है तो ये a माइनस बी, ये x की जगह हमें a प्लस बी अप्लाई करना है, तो ये हो जाएगा a प्लस बी प्लस यहाँ पर कितना था a plus b into y, और ये कितना हो गया a square minus two a b minus b square. ठीक है, अब आप देखिए a minus b into a plus b कितना होता है, a square minus b square, ठीक, plus a plus b into y is equal to कितना हो गया a square minus two a b minus का बी स्क्वायर। ठीक है, इस पूरे पार्ट को हम राइट साइड पे ले जाते हैं। तो यहाँ पर आप नोटिस करेंगे कि ये हो गया a plus b into y is equal to a square minus two a b minus b square minus का ए स्क्वायर, और ये देखिए ये प्लस का था इसलिए हमने माइनस का ए स्क्वायर लिखा, यहाँ माइनस का बी स्क्वायर है तो ये हो जाएगा प्लस का बी स्क्वायर। इतना क्लियर हो गया। Plus b square minus b square से कैंसिल आउट हो जाएगा, minus a square plus a square से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा कितना, माइनस का टू ए बी। तो यहाँ पर ये आ गया y is equal to minus two a b, और ये जो पोर्शन था ये मल्टीप्लिकेशन में, तो इधर आ जाएगा डिवीजन में, which is a plus b. तो ये है हमारे पास y की वैल्यू। इतना क्लियर हो गया। हमारे पास x और y दोनों वैल्यूज आ चुकी हैं, और आपको ये चीज़ क्लियर हुआ कि किस तरीके से सॉल्व करना है। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था कि हमें कुछ रिप्लेस करना है या कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना था, इसको जस्ट आपको सिर्फ मल्टीप्लाई करना है, फिर उसके बाद वही है यूजुअल मेथड एलिमिनेशन वाला, उसको अप्लाई करके देखिए आपका आंसर आता चला जाएगा। इतना क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। एग्जाम्पल नंबर 17 में देख लेते हैं दिया क्या गया है। एग्जाम्पल नंबर 17 में भी यही चीज़ है कि यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल नंबर 17 में यहाँ पर ही आ जाएगा a x plus b y minus a plus b is equal to zero, और साथ में b x minus a y minus a minus b is equal to zero. ये आंसर है, मतलब ये क्वेश्चन है, सॉरी आंसर नहीं है। तो यहाँ पर आप देखिए आपको करना क्या है कि इस पूरे पार्ट को तो आप जो कांस्टेंट है उसको राइट साइड पे ले जाइए, तो यहाँ पर ये हो जाएगा a x plus b y is equal to minus का ए था तो यहाँ पर ये हो जाएगा प्लस का ए, प्लस का बी था तो ये हो जाएगा माइनस का बी। ये फर्स्ट इक्वेशन है।
इसको अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं बी एक्स और ये कितना हो गया माइनस का ए वाई। और देखिए इस पार्ट को राइट साइड पे ले जाएंगे तो ये माइनस का ए था, राइट साइड पे जाएगा तो प्लस का ए हो जाएगा। ये माइनस का बी था तो राइट साइड पे जाएंगे तो प्लस का बी हो जाएगा। ये हमारी सेकंड इक्वेशन है। लेकिन आप एक चीज़ नोटिस करिए कि इसके अंदर मैंने जैसा आपको बताया था कि अगर प्लस और माइनस साइन है तो आप एलिमिनेशन मेथड बहुत ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, दोनों का कोफिशिएंट सेम करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन में किससे मल्टीप्लाई करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट इक्वेशन में ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए फर्स्ट इक्वेशन में। और सेकंड इक्वेशन में किससे मल्टीप्लाई करना है, सेकंड इक्वेशन में मल्टीप्लाई करना है आपको बी से, ठीक है। फिर दोनों इक्वेशन को ऐड करके देख लीजिए। जैसे इसमें बी से मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें ए से करेंगे, तो पहले इसमें ए से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा A square, A into B कितना हो गया ए बी, और ये कितना हो गया वाई, इज इक्वल टू कितना हो गया, ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ए स्क्वायर, ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ए बी। इसको अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे बी से तो ये कितना हो गया बी स्क्वायर इंटू एक्स, यहाँ पर एक्स नहीं लिखा मैंने। इसको अगर आप बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस का ए बी इंटू वाई, क्योंकि देखिए ये ए पहले था, यहाँ पर बी से मल्टीप्लाई हो गया तो ये माइनस का ए बी हो गया, दोनों के कोफिशिएंट सेम हो चुके हैं, ठीक है। साथ में हम इसको बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा A B plus B square, ठीक है। दोनों का ऐड करेंगे तो ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, बचा कितना, सिर्फ और सिर्फ ये पार्ट। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये A square plus B square, ठीक है, A square plus B square into क्या बोल सकते हैं हम, ये एक्स हो गया इंटू एक्स हो गया, is equal to कितना हो गया। इन दोनों का ऐड करेंगे तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे क्योंकि ये माइनस ए बी है, ये दो, ये प्लस ए बी है, बाकी का बचेगा A square plus B square. अब देखिए इसमें आप एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा कितना, x A square plus B square, और यहाँ पर कितना बचेगा A square plus B square, ठीक है। ये इससे कैंसिल आउट हो गया, बचा कितना, एक्स की वैल्यू सिर्फ आ गई आपके पास वन, ये आंसर है। अब जैसे ही आपके पास एक्स की वैल्यू वन आएगी, आप किसी भी इक्वेशन में रिप्लेस करके देख लीजिए, ऑटोमेटिकली आपका दूसरा आंसर आ जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन में रिप्लेस करके देखते हैं। जैसे ही आप ए की वैल्यू वन रखेंगे तो ये हो गया A into one plus B into Y is equal to A minus B. अब आप देखिए A plus B Y is equal to A minus B, ठीक है। आप नोटिस करिए कि यहाँ पर हमारे पास हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, B Y is equal to A को इधर शिफ्ट कर देते हैं तो ये हो जाएगा A minus B minus A, क्योंकि यहाँ पर प्लस था तो ये माइनस हो जाएगा, ये इससे कैंसिल आउट हो गया, बचा कितना B Y is equal to कितना हो गया माइनस का बी। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बी को कैंसिल करेंगे तो ये कितना आएगा माइनस का वन, क्योंकि ये माइनस था और ये प्लस था, तो बी को कैंसिल कर दिया लेकिन माइनस तो रहेगा ही, तो ये हो गया वाई is equal to minus का वन, ये आंसर है। तो इसका मतलब ये है कि इस इक्वेशन में x is equal to one and y is equal to one, ये आंसर था।
इतना क्लियर हो गया। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं एग्जाम्पल 18 से, और एग्जाम्पल 18 में थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज़ है, मतलब एग्जाम्पल 18 में तो इतना नहीं रहेगा, लेकिन आप नोटिस करेंगे जब आप एग्जाम्पल 21 पर आएंगे तो एग्जाम्पल 21 के बाद थोड़े से इंटरेस्टिंग टाइप के क्वेश्चंस हैं, उनको हम देखेंगे, ठीक है। और ऐसे टाइप के क्वेश्चंस कैसे हम डील करेंगे, कैसे हमें पता चलेगा कि ऐसे टाइप के क्वेश्चन में एलिमिनेशन मेथड को कैसे अप्लाई करना है, ये हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये लेक्चर तो यहीं तक था, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। So thank you very much for watching the video. I hope आपको ये लेक्चर पूरा क्लियर हो चुका होगा।